एक वाई फिर से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल पे, आज फिर से मैं आप सभी के लिए Class 7th Science बिग्ञान Chapter 1 जिसका नाम है पाधपो में पोशन, सबसे पहले तो आप ये समझ लिजे कि पाधपो होता क्या है, तो पाधप कहने का मतलब होता है पेर, पेर के बाद आप पोधे कह सकते हैं, पेर और पोधो को हम पाधप कहते हैं, और पोशन का मतलब होता है खाना, जो भी हम फ्रियंस लेते हैं भोजन के रूप में, उसे हम पोशन कहते हैं, जैसे हर एक इनसान को अपने जीवन में जीने के लिए, रोटी, चावल, केला, फल, है न, तो जितने भी सजीव होते हैं, उन सभी को खाने के लिए भोजन कियाब सकता होती है, तो आज के इस चेप्टर में हम पाधपो में पोशन के बारवे पढ़ेंगे, पाधपो में पोशन कहने का मतलब है, पेर पौधों के अंदर किस प्रकार से भोजन का निर्मान होत चेप्टर पढ़ाया है न, कि भोजन जो है, वो बहुत जरूरी चीज़ है, खाने के बात सरीर में वो मतलब सकती देता है, उरजा परदान करता है, जिसमें हमने पढ़ा था कार्बो हाइडरेट, प्रोटीन, वसा, बिटामीन, एबं खनी, भोजन के घटक हैं, ये जितने भी भोजन के घटक है, जिसमें कार्बो हाइडरेट, प्रोटीन, वसा, बिटामीन, एबं खनी जाता है, ये हमारे सरीर के लिए अबस्यक है, ये सारी चीज़े हमने क्लास 6 में पढ़ा था, क्योंकि इनी सभी चीज़ों के भोजन के रूप में लेने से हमारे सरीर में क्या होता है, इनरजी रहता है, सकती रहता है, और इन सभी चीज़ों को हम क्या कहते हैं, पोसक कहते हैं, इन सभी चीज़ों को हम पोसक के रूप में जानते हैं, ऐसे ही, जैसे इनसानों को भोजन की आप सकता होती है, ऐसे ही, यहाँ पे लिखा हुए है, सभी जीवों को भोज भोजन स्वैंग नहीं बना सकता वे पादपों अथवा पादपों का अहार गरहन करने वाले जन्तूओं से अपना भोजन प्राप्त करते हैं देखिए यहां पर बहुत बड़ी बात कह गई कहा गया कि जितने भी जन्तू है ना जितने भी मानव है वो अपना भोजन खुद लोगों को लगता हुआ है यह कैसी बात हो गई मम्मी तो सुबर सुबर खुद ही खाना बनाती है मम्मी तो खुद ही खाना बना के देती है चुले पर पकाती है इस डैट यह सब नहीं अपना भोजन स्वैंग पकाने का मतलब है कि खुद का बनाया हुआ खाना खाना हम लो को कहेंगे स्वाइं के द्वारा बनाया गया खाना तो यहां पे हम क्या करते हैं दूसरे जंतु के उपर निर्भर करते हैं अगर हम मीध खाते हैं या चिकन खाते हैं तो यहां पे आपको ये समझ में आ गया होगा अब हम बात करेंगे पादपो में पोशन भी धी अब इसमें बताया जा रहा है कि केवल पादप ही ऐसे जीव हैं पादप मतलब पेर पौधे ही ऐसे जीव हैं जो जल कारवन डाय ओक्साइड एबं खनीज की सहायता से अपना भोजन स्वेंग बनाते हैं ध्यान से समझझेगा केवल पेर पौधे ही पृत्वी पर एक ऐसे प्रजीव हैं जो खुद का भोजन खुद बनाते हैं किसकी मदद से पानी के मदद से कार्बन डाय ओक्साइड को हम सीयो टू भी जानते हैं इसके अलावा वो खनीज की सहायता से अपना भोजन पकाते हैं ये सारे चीजे को लेके अपना भोजन खुद बनाते हैं, ओसक पदार्थ सजीवों की सारीरिक सर्वचना, पिर्धी तथा छती ग्रस्त भागों के रख रखाव के लिए समर्थ बनाते हैं, ओसक पदार्थ जो हम आपको क्लासिक्स में पढ़ा रहे थे, कि हम कार्बो हाइड्रे सक्ति देता है, सरीर के खड़ाब अंगों को वापस सही करने में मदद करता है, ऐसे ही यहाँ पे बताया गया है पोशक पदार्थ जो हैं, जो पोशक पदार्थ होते हैं, वो सरीर की सनचना में, मतलब बॉडी को बनाने में, उसको बढ़ाने में, बिर्धी करने में, और उनको भागों को रखडखाब को सही करने में समर्थ बनाता है, मदद करता है, इसके अलाबा जैब प्रक्रमों के लिए अवस्यक उर्जा भी परदान करते हैं, एक चीज़ अब इंपोर्टेंट याद रखिएगा, सजीबो द्वारा भोजन गरहन करके, इसका उप्योग क बिधी जो है, वो पोशन कहलाती है, यह आपसे प्रशन कूछा जा सकता है, उसमें आप बताएंगे सजीवो द्वारा, जितने भी सजीब पदार्थ हैं, वो जो भी भोजन करते हैं, और उनके भोजन करने की खाने की जो बिधी होती है, जो तरीका होता है, उसे हम क्या कहत पोशन कहते हैं, पोशन की वह बिधी, जिसमें जीव अपना भोजन स्वेंग संसलेशित करता है, स्वपोशन कहलाता है, जब कोई भी जीव अपना भोजन खुद से बनाने लगे, जब वो अपना भोजन खुद से बनाने लगता है, तो वो क्या कहलाता है, स्वपोशन कहलात जो जीव जन्तु खुद का भोजन खुद से बनाता है स्वपोशन कह लगता है और ऐसे ही पादपो को हम स्वपोशी भी कहते हैं याद रखिएगा स्वपोशन जिसे हम कहते हैं वैसे ही पादपो को हम स्वपोशी भी कहते हैं इसके अलाबा अन्ने जीव जन्तु जो होते है इसके अलाबा पेर पौधों के अलाबा जितने भी जिब जनतु हैं, चाहे वो इनसान हो, छिपकिली हो, जानवर हो, गाय हो, बैस हो, सेर हो, चीता हो, कुछ भी हो, वो क्या करते हैं? पादपों द्वारा संसलेशित भोजन करते हैं, मतलब जो पेर पौधे बना के देते हैं उन्ही को खाते हैं उसे हम बिसम पोसी कहते हैं जो पादपो के भोजन को अपने भोजन के रूप में गरहन करते हैं उसे हम बिसम पोसी कहते हैं अब हम बात करेंगे प्रकास संसलेशन के बारे में जिसे हम इंगलिस में फोटो सिंथेसिस भी कहते हैं फोटो सिंथेसिस अगर आप से पूछा जाए प्रकास संसलेशन किसे कहते हैं या फिर इसके प्रक्रम के बारें बताईए तो आप बताएंगे पतियों द्वारा पेर पौधों में पतियां होती है ना इन पतियों द्वारा पादर की खाल फैक्टरियां मानी जाती है इन पतियों को पेर पौधों की मानी जाती है क्योंकि यही पत्ती जो है वो सुरिक के प्रकास को खेंच कर पेर को अंदर तक देता है जिससे वो अपना भोजा निर्मान करता है मिट्टी के अंदर जितने भी जल उपस्थित होते हैं पानी उपस्थित होते हैं, खनीज उपस्थित होते हैं, ये पेर पौधों के जरों के द्वारा, मूल के द्वारा खेंच लिये जाते हैं, और फिर तनों के माध्यम से इसे पक्तियों तक पहुँचाया जाता है, पेर की जरों के माध्यम से मिट्टी के नीचे से जल को, खनी को खेच के पूरे पेर के पतियों तक पहुंचाया जाता है पति की सतह पर उपस्थित सुच्म रंध्रों द्वारा रंध्रों का मतलब होता है छेद पति को अगर आप सही से देखोगे न तो उसमें आपको छोटे-छोटे छेद दिखाए देंगे उसके अंदर क्या होता है वायू में उपस्थित कारवन डाय अक्साइड प्रवेश करती है मैंने आपको पताया था CO2 कहते हैं कारवन डाय अक्साइड को CO2 उसी पति के छोटे-छोटे छेद के माध्यम से प्रवेश करती है और फिर क्या होता है यह रंध्र जो है वो द्वार के कोशिकाओं द्वा पत्यों तक पहुचाए जाते है जल एवं खनी जो है जल जो होता है जो मिट्टी के अंदर पेर-पौधे की जर जो एब्जॉर्ब करता है उसे खेचता है वो क्या करता है उन्हीं पेर की टहनियों के द्वारा पूरे पेर में फैल जाता है आप लोगोंने नोटिस किया हो जब भी आप कोई नया पेर पौधा लगाते हो तो उसके जर में पानी डालते हो जर में पानी डालते हो ताकि पेर सूख न जाए तो उसके जर में ही पानी क्यों डालते हो उसके सर पे पानी डाल दो सर के उपर ही पानी एक डोड़ा डाल दो कहो क्या पेर नहीं सूखेगा नहीं, हम उसके जर में इसलिए डालते हैं, कि उसका जर जो होता है, वो पानी को एब्जॉर्ब करके पूरे, मतलब पेड के अंदर फैला देता है, जैसे एक्जाम्पल के लिए मैं इंसान को ले लेता हूँ, इंसान खाता तो मुह से, लेकिन निकलता तो कहीं और से है, तो उसके अंदर से energy निकलके पूरे body को मिल जाता है तो अब कहेगा लोग कि अरे यार मूँ से खाने की क्या जो होता है पूरा खाना को दे हाथ में लेख लो ना पूरा मूँ कानो चावल दाल सबजी लगा लो अपने आप energy आजागा ऐसा तो नहीं होता है खाना तो मूँ में ही बाहर कर देते हैं तो ऐसा ही कुछ यहाँ भी है कि यहाँ के जो जर है ताना है साखा है पती है वो सब फैली होती है और पोसकों को पतीयों तक पहुंचाने के लिए ये वाई का एक सतत मर्ग बनाता है रास्ता बनाता है ताकि पेर पादे जो लो से exacerb करते हैं वो पेर के च इसे आए में आप आगे अच्छा साथ में पढ़ेंगे, अब ध्यान से समझिए कि पत्तियों में एक हरा वर्नक होता है, जिसे क्लोरोफिल कहते हैं, ये क्लोरोफिल बिल्कुल ध्यान से याद रखिएगा, हर पत्ति, पेर पौदों के जो भी पत्तियां हरे कलर की होती है, हर कलर होने का सबसे मुख कारण उसका पत्यों में मौजूद क्लोरोफिल होता है क्लोरोफिल जो पत्यों में मौजूद होता है इसी कारण से यहाँ पे इसके पत्ते जो है वो हरे कलर के दिखाई देते हैं और क्लोरोफिल को आप मामूली मत लीजेगा क्योंकि क्लोरोफिल जो ह वो सुर्य के प्रकास की उर्जा को संग्रहन करके पत्ती की सहायता करता है, क्लोरोफिल क्या करता है, सुर्य के प्रकास वो खीच के रख लेता है, और पत्तियों को दे देता है, करता है ले भा इसे अपना भोजन तयार कर लेना, इस उर्जा का उप्योग जल एवं कारवन ड अगर ये बहुत बड़ा point हो गया है तो मैं shortcut में आपको समझा देता हूँ कि प्रकास संसलेशन क्या होता है सुर्य की उपस्थिती में जितने भी पेर पौधे होते हैं वो अपने भोजन का निर्मान करते हैं और उनके इस भोजन के निर्मान करने की प्रकिरिया को हम हिंदी में प्रकास संसलेशन और इंग्लिस में photosynthesis कहते हैं यहाँ पे आपको पत्ती का photo दिखाया गया है जिसमें एक पत्ती है लेकिन जब आप प्तِّ को दूर से देखो तो आप कुछ पता नहीं चलेगा अब जैसे इस पत्ती को zoom किया गया है तो आप इस पत्ती को zoom करके देखिए कि इसके अंदर छोटे-छोटे छिद्र हैं छोटे छोटे एक द्वार बने हुए हैं और यह जो आपको हरे हरे कलर के रंग दिखाया देते हैं यही हमारा प्लोरोफिल है जो सूरे के प्रकास को एब्जॉर्ब कर लेता है और अपने अंदर रख लेता है यहां पे आपको एक तस्वीर दिखाया गया है जिसमें यहां प प्रकिरियाओं में यह जो पादप है यह अपने स्वैंग के भोजन का निर्मान कर रहा है अब यहां पे सैवाल किसे कहते हैं उसे भी समझ लीजे आपने गिली दिवार को देखा होगा जिस पे पानी लगा होता है या फिर तलाब में देखा होगा या फिर ठहरे हुए पा आप से पूछा जाए सैवाल किसे कहते हैं तो आप सैवाल के बारे में समझ गए जो जील की पानी होती है तलाब का पानी होता है उसके उपर हरे रंकी जो काई जम जाती है ना जो हरे रंका काई जम जाता है दिवाल पे जम जाता है या आप गाउंग वेगरा में देखोग किताब में जो अधा पेज इधर आधा इधर लिखा है ना इसमें बना दिक्कत होता है पढ़ाने अब हम बात करेंगे पादपो में पोशन की अनविधियां मतलब पेर पौध के पोशन करने के अलग अलग पढ़नाली अब हमने अभी तो आपको पढ़ाया है कि जितने भी पेर पौध हैं वो खुद का भोजन खुद ही बनाते हैं लेकिन कुछ ऐसे पादप भी हैं जो दूसरे पेर पौध के बनाए गए भोजन को गरहन करते हैं देखिए जिन में क्लोरोफिल नहीं पाया जाता वे भोजन संसलेसित नहीं कर सकते ऐसे पेर पौधे जिसमें क्लोरोफिल नहीं प लतर गई है, फैल गई है, इसके अंदर पतियां नहीं होती, बस ये पेड़ों के उपर लतर जाता है, गाओं घर में इसे हम अमरलती के नाम से जानते हैं, तो इसमें तो पतियां होता नहीं, और पतियां होगा नहीं, तो क्लोरोफिल भी नहीं होगा, और क्लोरोफिल नहीं ह तरह ये पादब भी, जैसे मनुष दूसरे के द्वारा भोजन गरहन करता है, ये पादब भी अपने पोशन के लिए अनपादपोद्वार निर्बित खाद पर निर्भर होता है, मतलब दूसरे पेर पौधर के ऊपर चड़ के उनसे अपना भोजन ले लेता है, और इसी को हम बिसम पोसी प्रनाली के नाम से जानते हैं अब हम आपको पतायते हैं कि बिसम पोसी क्या होता है आपको अमर बेल जिसे हम अमरलत्ती के बारे में आपको बताया है इसे अमर बेल भी कहा जाता अमर बेल इस पौधे का नाम है इस पादब का नाम है इसमें क्लोरोफिन नहीं होता है, यह जो हरा हरा आपको दिखाए दे रहा है इसमें क्लोरोफिन नहीं होता, यह आरोहित होते हैं, मतलब दूसरों के द्वारा बनाए गए भोजन पर ही ठीके होते हैं, इसलिए इसे हम परपोसी कहते हैं, क्योंकि अमरबेल जैसे पादप अर जीवन चलाता है इसलिए इसे हम परजीवी कहते हैं मतलब दूसरे जीव के ऊपर रहके उसके भोजन को गरहन करना परजीवी कहलाता है यहां पर जो आपको तस्वीर दिखाई दे रहा है यह है तो पौधा लेकिन यह क्या करता है पता है यह कीरे मकोरो को खाता है यह जो इस के अंदर के रस को चूज के पेड़ पौदे अपने सकती को बढ़ाते हैं तो इनके बारे में जान लेते हैं ये होता क्या है देखिए इसमें आपको पढ़ना है जो इसको हम क्या कहते हैं कीट भक्षी पादप कहते हैं जो पादप जो पौदे दूसरे कीटो को खाके किरे जो होते हैं वो जाके फ़ज जाते है और इसका घडा जैसे डिजाइन होता है उसमें उपास्थित पाच्यकरस द्वारा कीटो का पाचन हो जाता है कीटो को अंदर ही एब्जॉर्ब कर लिया जाता है, कीटो का भुकच्चन करने वाले ऐसे पादप को क्या कहते हैं? कीट भख्ची पादब कहते हैं, मतलब कीरे खाने वाले पादब कहते हैं, इसके बाद हमारा topic है, म्रितजिवी किसे कहते हैं? म्रितजिवी क्या होता है, बेरी बेरी important रहेगा, BBI म्रितजिवी क्या होता है? तो देखिए, आपने बजार में मस्रूम बिक्ते हुए देखा होगा, मस्रूम आप लोगोंने खाया भी होगा, सबजी होता है, इसका काफी लोग पसंद करते हैं, मुझे अच्छा नहीं लगता मस्रूम की सबजी, मुझे बड़ा बेकार से लगता है, बहुत लोगों को मस्रूम की सबजी अच्छी लगती ह तो आपने बिखते हुए देखा होगा परसा के दिनों में क्या होता है यहां तो मस्रूम आपने बिखते हुए देखा होगा अपने गाओं बगेड़े में आप जाओगे न तो उसे हम गोबर छत्ता कहते है बारिस के मौसम में वो उग जाता है छत्ता छत्ता टाइप का बढ एलबातनो या छाल पर छाते के समान इसका जो आकार होता है वो चाते की तरह होगा तो ऐसे ही मैं आपको इमेज में दिखा ढ़ता हो कैसा होता है ये देखेगए ये मस्रूम जा कर जाए लग लेकिन यह गोबर छटता आप कह सकते हो इसको ये ऐसे पेड़ पधो के उपड़ रुख जाता है इस प्रकार के पोसको कियाब सकता हो जीवन यापन हे तु इन्हें किसी प्रकार के भोजन कियाब सकता होती है तो अब हम बात करेंगे इन्हें वो पोसक प्राप्त कहां से होता है कहां से प्राप्त करते हैं ये तो देखिए इस प्रकार की पोसक प्रनाली जि में जीव किसी मृत या बिघटित जैविक पदार्थों से पोसब प्राप्त करते हैं द्यान समझेगा ऐसा समय जिसमें किसी मरे हुए पेर पौधे से या मरे हुए जीव जनतू से अगर कोई दूसरा जीव जनतू अपना भोजन प्राप्त कर रहा हो तो उसे हम मृत जीवी कहते हैं मृत जीवी पोसक पर्नाली का उपयोग करने वाले जीव मृत जीवी कहलाते हैं मतलब अब देखे मैं एक ज्यामपल के लिए बता जाता हूँ कि कभी कभी कोई चीजी खराब हो जाता है जैसे कि मालो कुछ मांस का टुकड़ा ले लो मांस के टुकड़े को 10 दिन क कहते हैं और ऐसे जीव को हम मृत जीवी जीव कहते हैं. ठीक है, आपको जो मैं बताने वाला हूँ वो सुनिए, कवक जिसे हम फणजाई कहते हैं, अचार, चमड़े, कपड़े एवब अनपधार्थ ओपर उप उप जाते हैं, कभी-कभी आप देखते होंगे उस अचार के उपर सफेद सफेद सा कुछ जम जाता है, जिसे हाँ नुनिची बगएड़ा कहते हैं, जो चाटने में खटा-खटा टाइप का फील होगा, तो देखिए ये वही है, कवक ही है, फंजाई है, हाला कि वो मुझे हमारे सरीर में खर भी नहीं करता, देखो, जैसे जीब कुछ अच्छे होते हैं, कुछ बुरे होते हैं, ऐसे ही सुक्ष्म जीब भी कुछ अच्छे और कुछ बुरे होते हैं, तो अब मैं यहाँ पर बताऊं कि कवको की बिर्धी के लिए बरसा रितु सबसे अच्छी परस्तितिया परदान क हो जाते हैं इसी के साथ यहां पे किरिया कलाब भी किया गया है जिसे समझना आपके लिए जरूरी है ब्रेड आप जो पाउलोटी या डबल लोटी या ब्रेड खाते हैं उसका एक टुकड़ा ले लेना है आपको और इसे पानी से भीगो देना है और फिर किसी नम एबं उस उसना स्थान पर 2-3 दिन के लिए रख दीजे किसी खाली स्थान पर उसको 2-3 दिन के लिए छोड़ दीजे जहां पर धूप न जाता हो ठीक है अथवा उस समय तक रखा रहने दीजे जब तक कि उस पर रूए जैसी सरचनाय नहुग जाए जब तक कि उस पर फुपुंदी न लग जाए तब तक उस ब्रेट को आप वैसे ही छोड़ दीजे अब आपको यहां पर रखिए नीचे पर आपको बताया गया है यह आपको दिखाई दे रहा है जो हम लोग चाय बगएड़ा के साथ लेते हैं तो कहा गया है कि उसे पानी डाल के छोड़ दीजे 2-3 दिन क लिए जब तक उस पर ऐसा फुफुंदी न लग जाए लग न जाए कि वो सर रहा है उसके वादा वो क्या करना है आप जब वो फुफुंदी लग जाए तो इसके धब्बे किस रंग के हैं उसको आपको एबजॉर्ब करना है आप सुक्षमदर्सी की सहायता से मतलब की जबक या फंजाई कहते हैं इसकी पोशन परनाली पोशन विधी भिन प्रकार की होती है ये मृत एबं भी घटनकारी सरने वाली बस्तूओं की सता पर कुछ पाचक रसों का स्राब करते हैं और उसे सधारन एबं बिलय के रुप में परिवर्तित कर देते हैं कुछ ऐसे जी जीब को हम सह जीबी संबंध के रूप में जानते हैं उदारन के लिए कुछ कवक जो है वो ब्रिक्षों की जरों में रहते हैं और ब्रिक्ष कवक को पोशन परदान करते हैं बदले में उन्हें जल एबं पोशकों की अबशोसन में सहायता मिलती है ब्रिक्ष के लिए इस स हायता करने बाले होते हैं इसमें से एक सैवाल होता है और दूसरा कवक होता है सैवाल और कवक के बारे में हमने चर्चा किया है सैवाल में क्लोरोफिल उपस्थित होता है मैंने क्लोरोफिल के बारे मताया कि पेर पौदो की पत्यों में मौजूद होता है जो सुरी के प्रकास को ग्रहन करके पेर पौधों को उर्जा परदान करता है जिससे वो अपने भोजन का निर्मान करते हैं जबकि कवक में कुलोरोफिल नहीं होता कवक सैवाल को रहने का अस्थान जल एवं पोसक तत उपलब्ध करवाता है और बदले में सैवाल क्या करता है प्रकास संसलेशन द्वारा संसलेशित खाद कवक को देता है अब जिसमें क्लोरोफिल नहीं है वो तो भोजन का निर्मान कर नहीं पाएगा और आपको पता है कोई भी जीब जन्तु हो बिना भोजन की वो जिन्दा रह सकता है नहीं रह सकता है तो ऐसे में भोजन बनाने के लिए ये दोनों एक दूसरे की सहायता करते हैं, एक के पास क्लोडो फिल नहीं है, तो वो दूसरा क्या करता है, उसे पानी लाके दे देता है, और दूसरा क्या करता है, बदले में भोजन पका के उसको दे देता है, जैसे दो बैक्ती है, एक के पास आटा है, और दूसरे के पास सबजी है, त तो दोनों मिलके अगर बैट के खाएंगे, दोनों रोटी और सबजी दोनों खा सकते हैं, और खाने के लिए रोटी और सबजी दोनों जरूरी होता है, अब यहाँ पे हम राई जो बीम के बारे में जान लेते हैं, पादपो को प्रोटीन बनाने के लिए समानता की कमी आ जाती है जब भी कोई फसल कटता है उसके बार मिट्टी के अंदर नाइट्रोजन की कमी आ जाती है वायू में नाइट्रोजन गैस प्रचूर मात्रा में उपलब्द है बाता परण में अगर बात करें तो सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन गैस ही उपलब्द है परं नाइट्रोजन को विलय के रूप में अबसोसित कर सकते हैं, कुछ जिवानू का नाम मैं लेना चाहूँगा यहां पे, जिसमें पहला है राइजोबियम, यह जिवानू क्या करते हैं, कि वायू मंदल से नाइट्रोजन को खेच कर, पौधों के जर तक पहुंचाने में मदद करते हैं, और वो कौन-कौन से पौधे हैं, जिनके जरो में राइजोबियम जो है, वो नाइट्रोजन भेजने में समर्थ होता है, तो चना है, मटर है, मूं है, सेम है, और अनफलिदार पादपो की जरो में कौन रहता है, राइजोबियम रहता है, जो वाता बरन से नाइट्रोजन की अपूर्ति हो जाती है नाइट्रोजन की कमी पूरी हो जाती है अधिकतर दले फलिदार पादपो से ही प्राप्थ होता है इसके बदले पादप क्या करता है राई-जोबियम जीवानू को आवास एबंखाद प्रदान करते हैं अतह उनमें सहजीवी सहजीवी संबंद के बारे मैंने भी आपको बताया था जब दो जीव साथ में बैठ कर एक साथ रहते हैं और अपना भोजन आठ बाट कर खाते हैं तो उसे हम सहजीवी संबंद कहते हैं और यह किसानों के लिए बहुत महत्पूर्ण है इस प्रकार की प्रकिरिया से किसानों क जमीन की उपजाओ शमता जो है वो बढ़ जाती है अलो की फसलों के लिए उन्हें मिर्दा में नाइट्रोजनी उर्वरक देने की आप सकता नहीं परती क्योंकि राइजो बियम जो है वो बाता वरन से नाइट्रोजन गैस को एब्जॉर्ब करके और लेडी पेर की जरों के म अब फसल तो कट गया तो उसके मिटी के अंदर जो सक्ती होगा वो भी तो खतम होगा ना मिटी जो सक्ती जो पेर पूद है उसके अंदर से अब्जॉर्ब करके खुद बढ़ होती है तो कैसे कोश्चनी कहता है कि मिटी अर्थात मिर्दा में जो पोसक तत्यों की कमी हो जा तो इसको पूरा पूरा कैसे किया जाता है तो यहाँ पर बताया गया है अपने किसानों को अपने खेतों में अथ्वा माली को अपने बगीचे में गमलों में खाद या उर्बरक डालते हुए देखा हुआ किसान पादप मिर्दा से खनीज पोसक ततो अपसोसित करते हैं जब भी पेर पौदे हम खेतों में लगाते हैं तो वो मिट्टी के अंदर जितने भी मौजूद गुन होते हैं उनको खेच लेते हैं और इसके बाद क्या होती है मिट्टी में छमता जो है पैदावार करने की ग हटती जाती है उर्बरक एवं खाद में नाइट्रोजन, पोटैसियम, फासफोरस जैसे पोसक ततो होते हैं तो इन्हें खेत में डालने से क्या होता है पादपो द्वारा लगातार उपियोग किये जाने की कारण मिट्टी में उनकी मातरा दिरे-दिरे कम हो जाती है तो करेंगे कि हमने इस चेप्टर में क्या-क्या पढ़ा है तो देखिए सभी जीवों को खाद कियाब सकता होती है जितने भी जीव जन्तु होते हैं उनके बिर्धी के लिए उनके सारीरिक विकास के लिए उन्हें भोजन कियाब सकता होती है और जितने भी जीव जन्तु है न को पूरा करने के लिए उनको उर्जा प्राप्ट करने का काम कौन करता है भोजनी करता है दूसरा पॉइंट कहता है हरे पादप जो होते हैं जो हरे पेर पौधे होते हैं वो प्रकास संसलेशन प्रक्रम द्वारा मतलब फोटो सिंथेसिस के माध्यम से अपना खाना खुद ब काकी करता है, मतलब क्या, कार्बं डाई-अक्साइड होना चाहिए, जल होना चाहिए, खनी होना चाहिए, तब जाके यह अपना भोजन निर्मान कर सकता, जैसे हमारी बात कर लो, example के लिए, हमारे घर में हम भोजन कब बना सकते हैं, दम जाबल होगा, दाल होगा, नमक होगा हल्दी होगा, आलू होगा, गोबी होगा, तेल होगा, मसाले होगे, तेज पत्ता, जीरा, धनिया, मिर्चाई, ये सारी चीजे तो चाहिए ना, तभी तो हम भोजन बनाएंगे ना, इस प्रकार से पेर पौधो के लिए क्या चाहिए, कारवें डिरोकसाइड, जल, खनी, तभ भोजन बनाने के लिए, पौधो के लिए, क्या-क्या जरूवत है, क्लोरोफिल की जरूवत होती है, सुरिके प्रकास की जरूवत होती है, तभी जाके वो अपना भोजन का निर्मा कर सकते हैं, अगला पॉइंट हमारा कहता है, कार्बो हाइड्रेट जैसे जटिलरसायनिक पदार्थ प्रकास संसलेशन के उतपाद है, कार्बो हाइड्रेट, यह जटिलरसायनिक पदार्थ है, यह प्रकास संसलेशन के उतपाद के रूप में जाना जाता है, प्रकास संसलेशन के प्रक्रम में, मतलब जब भी प्रकास संसलेशन हो रहा होता है, उसमें क्लोरोफिल बहुत महत्वपून है, क्योंकि क्लोरोफिल की सहायता से ही जो पत्तियां होती है पेर पौधो का, वो सौर उर्जा का संचयन करता है, मतलब उर्जा, सूरिक के प्रकास को एक पेर के अंदर पहुचाने में कारे करता है, प्रकास संसलेशन में ऑक्सीजन उतपादित होता है, याद रखिएगा जब भी पेर पौधा भोजन बनाता है तो पेर पौधों के अंदर से O2, oxygen को हम O2 कहते हैं और carbon dioxide को CO2 कहते हैं, ये चीज़ याद रखिएगा, तो oxygen उत्पादित होता है, वो oxygen को छोड़ता है, इसलिए हम कहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा पेर पौधों को लगाना चाहिए, क्योंकि हम कौन सा गैस लेते हैं, ना कि मैं oxygen करहन करते हैं और carbon dioxide छोड़ते हैं, और पेर पौधे क्या करते हैं, carbon dioxide लेते हैं और oxygen छोड़ते हैं, तो वो oxygen छोड़ेंगे तभी तो हम ग्रहन करेंगे ना, अगर पेर पौधे ही नहीं रहेंगे, तो हम oxygen लिये भी नहीं मर जाएंगे, कबक अपना portion मृत एबं अप घटित जैप पदार्थों से प्राप्त करते हैं, मैंने आपको chapter में पढ़ाया है, कबक जो है, वो सरे हुए पौधे या जानवरों के अंदर जन्न लेके, उनके अंदर से अपने पोšक तत्यों की पूर्ती करता है, वे मृत जीवी भी कहलाते हैं, अमर बेल जैसे पादप जो है, वो क्या कहलाता है, पर जीवी कहलाता है, ये पर पोशी पदार्थ से अपना भोजन प्राप्त करते इसके अलाबा कुछ पदार्थ एवं अन जीव अपने पोशन है तू अपने भोजन के लिए दूसरे जीवों पर निर्भर होते हैं जिसे हम विशम पोशी कहते हैं कुछ पादप एवं सभी जीव याद रखे हैं कुछ पादप एवं सभी जीव दूसरों जीवें पर तो यहां पर यह सारी चीजे हो गया, अब यहां पर प्रमुक सब्द को आपको ध्यान से देखना है, आपको कॉपी में लिखना है कि स्वपोसी किसे कहते हैं, क्लूरोफिल क्या होता है, विशम पोसी क्या होता है, परपोसी क्या होता है, कीट भक्षी पादप क्या है, पोसक क्या है परजीवी क्या है प्रकास अंसलेशन क्या होता है मृत जीवी क्या है रंद्र क्या है सहजीवी संबंध क्या है और कवक क्या है ये सारे points लगवग मैंने आपको chapter में पढ़ा दिया है आपने क्या सीखा इसके भी सारे points को मैंने समझा दिया अब अगर हम अभ्यास के प्रश्णों की बात कर लें सबसे पहला प्रश्णी कहता है जीवों को खाद की आब सकता क्यों होती है तो आप सभी बच्चों को पता चल गया होगा कि जीवों को भोजन की आब सकता क्यों होती है पर जीवी एब मृत जीवी में अंतर अस्पष्ट करना है, ये भी प्रशन आप कर लेंगे, इस प्रकार से यहां पे टोटल प्रशनों की संख्या जो है, वो 9, 10, 11, 12, 12 प्रशन आपको यहां पे दिये गए हैं, और आपको इन 12 प्रशन को कॉपी में करके चेक करवाना है, ताकि आपका यह पहला चेप्टर है, वो यहां पे मैं समझ जाओं कि आपको सही तरके से समझ में आ गया, इसके अलाबा, यदि आपको कोई प्रशन समझ में नहीं आया है, तो आप हमें कॉमेंट करके बताएं, साथी साथ आपको यह बताना है, कॉमेंट में कि कुलोरोफिल क्या होता है, और कहां comment के लिए question रहेंगे कि chlorophyll क्या होता है चेप्टर का नाम था पादपो में portion यहां पर पून रूप से समाप्थ हो गया है आसा करता हूं वीडियो में दी गई जानकारी आप सभी को पसंद आया होगा जानकारी पसंद आया तो वीडियो को like और चैनल पर पहली बाला है तो चै प्राप्थ होतार है आज के लिए इतना ही धन्यवाद